Hello friends, welcome back to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस लेक्चर में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे चर्चित महिलाओं को। कई बार एग्जाम में यहां से क्वेश्चन आ जाते हैं तो आप इनको नोट करिएगा। और अगर आप इसका पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन यानी घंटी वाला बटन जरूर दबा लें, जिससे आपको समय पर और सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। चलिए फ्रेंड्स, इस लेक्चर को शुरू करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में सेबी की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो दोस्तों सेबी की पहली महिला अध्यक्ष बनी है कौन? माधवी पुरी बुच। कौन बनी है? माधवी पुरी बुच। दोस्तों अगर हम बात करें सेबी की, तो सेबी की जो स्थापना है वो 12 अप्रैल 1992 को हुई थी, जिसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। वर्तमान अध्यक्ष हैं अजय त्यागी। दोस्तों सेबी का कार्य क्या होता है इसको अपन थोड़ा सा समझ लेते हैं। इसका कार्य होता है शेयर बाजार में निवेशकों के हितों की रक्षा के साथ साथ शेयर बाजार के सभी महत्वपूर्ण कार्यों और नियमों का संपादन करना। अगला प्रश्न है, लता मंगेशकर जी का जन्म कब हुआ और कहाँ हुआ था? इंपॉर्टेंट है क्योंकि लता जी बहुत फेमस रही हैं। 2022 में क्योंकि उनका निधन हुआ है तो उनके निधन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और उनके जीवन से जुड़े हुए क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो लता जी को जरूर आप एक बार पढ़ के जाएं। अगर आप किसी भी एग्जाम को देने जा रहे हैं तो लता जी को एक बार जरूर पढ़ें, क्योंकि करंट अफेयर्स में उनसे रिलेटेड क्वेश्चन जरूर बन सकता है। इस क्वेश्चन का आंसर होगा 1929 में इंदौर में, यानी लता मंगेशकर का जो जन्म है 1929 में इंदौर में हुआ था। ठीक है, 28 सितंबर 1929 को इनका जन्म हुआ था और 6 फरवरी 2022 को इनका निधन हुआ है मुंबई महाराष्ट्र में। और ये भारत की जो लोकप्रिय गायिका हैं उनमें इनका पहला स्थान है। दोस्तों बहुत ही ग्रेट पर्सनालिटी थी भारत की और इन्हें कई पुरस्कार भी दिए गए हैं, जैसे 1969 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया, 1989 में दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिया गया, 1999 में इन्हें पद्म विभूषण और 2001 में भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न भी दिया गया था। तो ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं, तो आप इनको नोट करते जाइएगा। पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां से आप इसका आसानी से पीडीएफ डाउनलोड कर लेंगे। तो जब भी आप रिवीजन करेंगे तो आपको ये क्वेश्चन मिल जाएंगे। अगला प्रश्न है, प्रतिष्ठित भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों आपने बजरंगी भाईजान फिल्म तो देखी होगी, उसमें जो मुन्नी का किरदार जिसने किया था वो थी हर्षाली मल्होत्रा। कौन थी दोस्तों? हर्षाली मल्होत्रा। तो उन्हें ही भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। ठीक है, और ये जो सम्मान है उन्हें महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने दिया था। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रसिद्ध सामाजिक कार्यकर्ता सिंधुताई सपकाल का हाल ही में निधन हो गया है। इन्हें किस वर्ष पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? तो दोस्तों ये भी भारत की ग्रेट पर्सनालिटी थी, ताई के नाम से जानी जाती थी, सिंधु ताई कहते थे इन्हें। तो इनका निधन भी इस साल हुआ है, चर्चा का विषय रही है। तो इन्हें किस साल पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? तो इसका आंसर है साल 2021 में। साल 2021 में ही इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया था और इनका हाल ही में 2022 में निधन हो गया है। दोस्तों उनका जन्म जो है वो 14 नवंबर 1948 को वर्धा महाराष्ट्र में हुआ था और इन्हें महाराष्ट्र की मदर टेरेसा के नाम से जाना जाता था। महाराष्ट्र की मदर टेरेसा कौन कहलाती थी? सिंधुताई सपकाल। उन्होंने अपने जीवन में अनेक समस्याओं के बावजूद अनाथ बच्चों और असहाय बच्चों को संभालने का कार्य किया है। अगला प्रश्न है, गुजरात विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? तो दोस्तों गुजरात विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? तो उनका नाम है नीमाबेन आचार्य। क्या नाम है? नीमाबेन आचार्य। ठीक है, राजेंद्र त्रिवेदी, इन्होंने विधानसभा अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया था, फिर उनके बाद नीमाबेन आचार्य जो हैं वो विधानसभा की अध्यक्ष बनी थी, जो कि गुजरात विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष हैं। और चीफ मिनिस्टर कौन है गुजरात के? तो याद रखिएगा भूपेंद्र भाई पटेल हैं। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, अमेरिका सुप्रीम कोर्ट की पहली अश्वेत महिला जज कौन बनी है? इंपॉर्टेंट है। तो इसका आंसर होगा केतनजी ब्राउन जैक्सन। वो इस अदालत में न्यायमूर्ति क्लेरेंस थॉमस के बाद दूसरी अश्वेत न्यायाधीश हैं। अमेरिका की बात करें तो अमेरिका की राजधानी हम सबको पता है वाशिंगटन डीसी है। अमेरिका के जो राष्ट्रपति हैं वो कौन है? जो बाइडेन है, जो कि 48वें राष्ट्रपति है, और उपराष्ट्रपति हैं कमला हैरिस, जो कि भारतीय मूल की हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारत की सबसे युवा महिला पायलट कौन बन गई है? तो दोस्तों भारत की सबसे युवा महिला पायलट बनी है आयशा अजीज। कौन बनी है? आयशा अजीज। जम्मू कश्मीर की रहने वाली हैं आयशा अजीज और वो भारत की 25 साल की उम्र में महिला पायलट बनी है, यानी सबसे यंगेस्ट महिला पायलट हैं। ये आप पॉइंट नोट कर लेंगे। अगला प्रश्न है, भारतीय एथलीट हिमा दास को किस राज्य में पुलिस उप अधीक्षक यानी डीएसपी के रूप में नियुक्त किया गया है? तो डीएसपी के रूप में किस राज्य में नियुक्त हुई है हिमा दास? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा आसाम। किस राज्य में? आसाम में। दोस्तों हिमा दास का जन्म 9 जनवरी 2000 को हुआ था और ये एक भारतीय धावक हैं। ठीक है, और दोस्तों इन्होंने AIAAF world under 20 athletics championship की 400 मीटर दौड़ स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता था और ये इस स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी हैं। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं, मीराबाई चानू को किस राज्य में अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों मीराबाई चानू का रिलेशन किस स्टेट से है? तो वो मणिपुर से रिलेटेड है। वेट लिफ्टर हैं मीराबाई चानू, तो उन्हें मणिपुर में ही अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक नियुक्त किया गया है। ठीक है, इन्होंने टोक्यो ओलंपिक 2020 में, जो कि 21 में हुए थे टोक्यो ओलंपिक, उसमें उन्होंने 49 किलोग्राम भार वर्ग में सिल्वर मेडल हासिल किया था। अगला प्रश्न है, हाल ही में दिल्ली खेल विश्वविद्यालय की प्रथम महिला कुलपति कौन बनी है? तो दिल्ली विश्वविद्यालय की प्रथम महिला कुलपति कौन बनी है? तो इसका आंसर है कर्णम मल्लेश्वरी। कौन बनी है दोस्तों? कर्णम मल्लेश्वरी। ये भी भारत की वेट लिफ्टर हैं, याद रखिएगा कर्णम मल्लेश्वरी भी भारत की एक वेट लिफ्टर हैं जिनका रिलेशन है आंध्र प्रदेश से। तो दोस्तों करियर की शुरुआत उन्होंने जूनियर वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप से की थी, जहां उन्होंने नंबर 1 पायदान पर कब्जा किया था। 1992 में एशियन चैंपियनशिप में मल्लेश्वरी ने 3 रजत पदक जीते थे। तो ये इनकी उपलब्धि है। किसकी? कर्णम मल्लेश्वरी की। अगला प्रश्न है, सेल यानी steel authority of India limited की पहली महिला अध्यक्ष कौन है? तो उनका नाम है सोमा मंडल। क्या नाम है? सोमा मंडल। दोस्तों तो सेल का फुल फॉर्म जरूर याद रखिएगा, क्या होता है? Steel authority of India limited, जिसकी स्थापना 1954 में हुई थी। मुख्यालय है इसका नई दिल्ली में और इसका कार्य होता है भारत की सबसे बड़ी सरकारी कंपनियों में से एक है कौन? सेल। और इसको महारत्न कंपनी बनने का दर्जा 2010 में मिला था। लेक्चर अगर आपको पसंद आ रहा है तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। अगला प्रश्न है, किस भारतीय मूल की नर्स को हाल ही में सिंगापुर में राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है? उनका नाम है दोस्तों कला नारायण सामी। क्या नाम है? कला नारायण सामी। तो सिंगापुर में कोरोना महामारी के दौरान एक योद्धा के तौर पर काम करने वाली भारतीय मूल की नर्स को राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो दोस्तों कला नारायण सामी उन 5 नर्सों में शामिल हैं जिन्हें राष्ट्रपति पुरस्कार मिला है। कहां पर? सिंगापुर में। अगला प्रश्न है, पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज कौन बनी है? तो उनका नाम है आयशा मलिक। क्या नाम है दोस्तों? आयशा मलिक। याद रखिएगा, पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज कौन बनी है? आयशा मलिक। अगला प्रश्न है, पद्मश्री प्राप्त कथकली नृत्यांगना मिलीना साल्विनी का जन्म किस देश में हुआ था? तो दोस्तों इसका आंसर है इटली में। अभी हाल ही में इनका निधन हुआ है 2022 में ही। भारत में इन्होंने जो शास्त्रीय नृत्य है उसको सीखा था, ठीक है, तो इसलिए इन्हें पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था केंद्र सरकार के द्वारा।
अगला प्रश्न है, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 में महिला एकल का खिताब किसने जीता था? क्योंकि ये भी बहुत ही चर्चा का विषय था। तो दोस्तों ऑस्ट्रेलियन ओपन जीता था एस्ले बार्टी ने। किसने जीता था? एस्ले बार्टी। और एस्ले बार्टी की बात करें तो ये इनका संबंध ऑस्ट्रेलिया से ही है। इन्होंने हाल ही में टेनिस से संन्यास लेने की भी घोषणा की है। अभी इनका जो कैरियर है वो ऊंचाई पर जा रहा था, लेकिन उन्होंने अभी वर्तमान में ही टेनिस से संन्यास लेने की घोषणा की है। अगला प्रश्न है, लीजेंड्स लीग क्रिकेट ने किस महिला क्रिकेटर को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया था? तो आंसर है इसका झूलन गोस्वामी। झूलन गोस्वामी जो हैं वो भारतीय जो महिला क्रिकेट टीम है उससे जुड़ी हुई हैं और वो बॉलर हैं एक। अगला प्रश्न है, किस महिला क्रिकेटर को बैंक ऑफ बड़ौदा का ब्रांड एंडोर्सर बनाया गया है? एम्बेसडर नहीं दोस्तों, एंडोर्सर, याद रखिएगा। तो बैंक ऑफ बड़ौदा की जो एंडोर्सर बनी है वो कौन बनी है? सैफाली वर्मा। कौन बनी है? सैफाली वर्मा। अगला प्रश्न है, ONGC की पहली महिला चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर कौन बनी है? इसका आंसर है अलका मित्तल। यानी अलका मित्तल जो है वो ONGC की पहली महिला चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर बनी है। दोस्तों बात आई है ONGC की, तो ONGC का फुल फॉर्म होता है ऑयल नेचुरल गैस कॉर्पोरेशन और जिसकी स्थापना 1956 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर जरूर याद रखिएगा न्यू दिल्ली में है। अगला प्रश्न है, मिस यूनिवर्स 2021 किसे चुना गया? तो दोस्तों मिस यूनिवर्स 2021 किसे चुना गया था? तो उनका नाम था हरनाज संधू। क्या नाम था? हरनाज संधू। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है ये क्वेश्चन कि मिस यूनिवर्स 2021 का खिताब किसने जीता था? तो ये जीता था इंडिया की हरनाज संधू ने। अगला प्रश्न है, महिला हॉकी एशिया कप 2022 का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है भारतीय महिला की जो हॉकी टीम है उसने जीता है। ठीक है। और दोस्तों 2022 महिला हॉकी एशिया कप जो है वो इसका 10वां संस्करण था और इसका आयोजन किया गया था मस्कट में, जो कि ओमान की राजधानी है। अगला प्रश्न है, हाल ही में भारतीय सेना की पहली महिला जज कौन बनी है? ज्योति शर्मा। कौन बनी है? ज्योति शर्मा। तो लेफ्टिनेंट कर्नल ज्योति शर्मा विदेशी मिशन पर भारतीय सेना की पहली महिला जज एडवोकेट जनरल यानी JEG नियुक्त की गई हैं। अगला प्रश्न है, बायलेट बरुआ किस राज्य की पहली महिला पुलिस महानिरीक्षक बनी है? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा आसाम। अगला प्रश्न है, पद्मश्री से सम्मानित होने वाली पहली भारतीय महिला फुटबॉलर कौन बनी है? तो उनका नाम है ओइनम बैम बैम देवी। क्या नाम है दोस्तों? ओइनम बैम बैम देवी। ठीक है, और ये भारतीय फुटबॉल टीम से जुड़ी हैं और इन्हें हाल ही में किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इन्हें भारतीय फुटबॉल जगत में दुर्गा के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, देश की सबसे युवा मेयर बनने वाली महिला का नाम क्या है? तो उनका नाम है आर्या राजेंद्रन। क्या नाम है दोस्तों? आर्या राजेंद्रन। जो आर्या राजेंद्रन है वो सबसे युवा मेयर हैं भारत की। ठीक है, और वो किस राज्य से रिलेटेड हैं? तो उनका संबंध है केरल से। ठीक है, तो तिरुवनंतपुरम की एक कॉलेज की छात्रा आर्या राजेंद्रन को देश की सबसे युवा मेयर बनने का गौरव प्राप्त हुआ है। और आर्या राजेंद्रन की बात करें तो वो महज अभी 21 वर्ष की हैं। अगला प्रश्न और लास्ट प्रश्न है दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा। हाल ही में किस राज्य की रेशमा मरियम रॉय सबसे युवा पंचायत अध्यक्ष बनी है? जो रेशमा मरियम रॉय हैं इनका संबंध किस स्टेट से है? तो इनका संबंध केरल से है। ठीक है, तो केरल की रेशमा मरियम रॉय देश की सबसे युवा पंचायत अध्यक्ष बनी है। वे अरुवापालुपलम ग्राम पंचायत से चुनी गई हैं और 18 नवंबर 1999 को जन्मी रेशमा को पर्चा भरने की आखिरी तारीख से 2 दिन पहले तक का इंतजार करना पड़ा था, क्योंकि वो 21 साल की नहीं हुई थी। ठीक है दोस्तों, सबसे युवा मेयर हैं वो भी केरल से हैं और सबसे युवा पंचायत अध्यक्ष हैं वो भी किस राज्य से हैं? केरल से। तो ये दोनों पॉइंट आप नोट कर लेंगे। तो दोस्तों ये थे आज के महत्वपूर्ण क्वेश्चन, इनको आप नोट कर लें या फिर इसका पीडीएफ प्राप्त कर लें टेलीग्राम चैनल से। और अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो आपको लाइक करना है और हमारे जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हैं उन पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। लिंक सभी का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।